इसे कि आप लोगो को याद है कौन-कौन से फंक्शनल गृूप के बारे में अपने इस्टेडी कर लिया था उनके जो सेकेंटरी सफिक्स है उनको अपने कैसे लिखना है तो अपने पास जैसे कौन से अभी तक फंक्शनल गृूप है जो अपने इंडिवीजल स्टेडी नहीं किया तो उनके बारे में थोड़े बहुत जो रह गया पहले उनको पने स्टेडी करते है ना देखो अपने कार्बोग को देख लेते हैं पन नेमिंग ओफ कि नेमिंग ओफ कि एस साइल है लाइड इसले के अंदर किसे बोलते हैं उसका आइडेंटिफिकेशन क्या होना चीए इडेंटिफिकेशन और वाट द नेम ओफ देट फंक्शनल ग्रूप एंड आफ्टर देट सेकेंडरी सफिक्स सेकेंडरी सफिक्स ओकी अइडेंटिफिकेशन में उसका इस्टाइट से होगा यहां पर सी डबल वोंड होगा और यहां पर एक्स लिखा रहता है हना और यह जो एक्स है वो कुछ भी हो सकता है जैसे कि एफ हो सकता है और बी आर हो सकता है और और आई हो सकता है बट इन ज फ्राइट इस नहीए उल्राइट इस यह पर लिखा नहीं से चाहिए इस नहीं यह इसका जो फंट्शनल लूंप लग्सक्राइब कर देरेस कर दो को इसका जो नाम होता है वो लाच्ट में कि नेम में क्या लिखा जाता है इसका नाम में लिखा जाता है वेल हैलाइड ऑइल हैलाइड यज़ प्रेजेंट दैन ओड्रोमाइड इस टायप से उसको कवर करना होता है इसमें कुछ भी नहीं है तो मैरे में है वह एक बात एंभी हो सकती है नकिसमें और भीны प्रॉट ये बाहर रें गया है तो अगर ईसा बोले किछ और कल को न आ जैसे कार्बोगजिलिकेशिड का कार्बन नहीं है तदसें में वो बाहर रह गया था तो उस केस में अपन क्या यूज ले रहे थे कि सी डबल गूंडों सी एल इसका मुझे नेम लिखने है और सीए ऐस्ट के डबल बूंड और और सी एल को कि सीएज ट्री सीए डबल बोनड की डबल बूंड की डबल बोन-ल के फाइनल प्राइब करें निका देखो फेस्टोफोल क्या बोलोगे के सीडबल मूंडों का यह कार्बन अगर आज सके तो ले नहीं है तो मैंने चेन में लिया देन नम्बरिंग करें तो यह फंक्शनल ग्रुप की प्राइटी ज्यादा होती है ऐसे करके नम्बरिंग कर दें इस देर इस नो सब्स्टिट्वेंट दैनि स्किप एट पॉर्शन अफर दैट कंपाउंड का नेचर कंपाउंड का नेचर अभी ओपन चैन है तो कोई यूज नहीं है उसका देन आफ्टर दैट रूट वर्ट टू कार्बन की लिए रूट वर्ट क्या एगा एगा एथ और एड़ एड़ फाइनली क्या आएगा ओएल क्लोराइड और वजह से इसे ही को अटा दू और वन वैल क्लोराइड लिखने की जरूरत नहीं है इसलिए इसका स्वाट में नाम क्या लिख सकते हैं अपन एथे नोएल क्लोराइड इस ट्लिर और नाट येस ओके सेकंड वन दि है लाइड बट इसकार दी सियल इस ओनली बिएज लाइज के सब्स्टेट्वेंट तो बताओ इसमें कार्बन चैन कांच हो जाएगी यह वाले कार्बन चैन नंबरीं कहां से करोगे वार्न टू एंड थ्री चलो इसका नेम बोलो टू क्लोरो सब्स्टिट्वेंट का नेम रूट वर्ड थ्री कार्बन के लिए प्रॉप फोरी सिंगल बॉन्ड एन एंड वन पर क्या लिका हुआ है ओयल क्लोराइड तो यह अटाओ ओयल क्लोराइड लिख दो क्लियर हुआ इसे कर लो इसको वान टू थ्री फोर इस दिर एनी सब्स्टिट्वेंट नो चोड़ो उसके बाद में रूट वर्ड में कितने कार्बन फोर बॉन्ड की नोलेज बताओ डबल बॉन्ड कहां पे है टूपी तो टूपी क्या लिक होगे इन आफ्टर एट वन ओ देख रहुं तो चलेगा इस एक वो टा दिया और यहां पर क्या लिख दिया ओनल क्लोराइड लिख दिया ऐसे करना अब अब जो तूब बताना के अब कर अब कर दो इसे मालो को रींग होती है सी डबल मून ओ इधर मालो एट्स पर बियाः लिग देता हुना और यहां कोई डबल बूर्ड कर दिया है तो इसका नियम बोलो मालो एक डबल मूंड यहां होता एक डबल मूंड यहां होता सी डबल मूंड ओ बी आर इदर होता और एक बी आर बतो इदर होता सिक्स नमबर पे वालोC double bond OCl इदर होता और एक C double bond OCl इदर होता और एक double bond यहां होता ना इनके निया मों लिखते हैं पन क्या करता मैं फेस्ट ओफोल यह मेरी principle carbon chain होती है ना नमबर ही कहां से करता तो सर इस बार यह carbon वां थैन आफ्टर एंसे रेसं कि सब्सक्राइड कर देना तो 1 2 3 4 5 6 पर एक्स यूज एक्स दर ऐने सबस्तेटिवेंट नहीं है तो चूड़ु उसके बाद में बताओ compound का nature इसमें compound का nature क्या हो जाएगा cyclo for a six carbon we use hex then after that two पे क्या लिखा हुआ है in तो two in उसके बाद में बोलो one पे क्या बोलोगे one पे क्या है तो आप क्या बोलोगे one पे सर है carbonyl for c double bond and halide which one halide is present BR तो BR के लिए क्या जाएगा Bromide तो Bromide लिख दिया यहां पर बोलो this one is principle carbon chain then one इसको देंगे because why यहां पर functional group लिखा हुआ है अब मालो इसको one दे दिया तो अब बताओ two किसको दोगे क्या आपको क्या वो बच्छों यहाद है मैंने जो आपको एक बात बताई थी कि double bond or triple bond के किसी एक carbon को अगर आप numbering कर देते हो तो यह बिलकुल hard and fast rule है कि आप ऐस बैक नहीं नहीं आ सकते या फिर आपको जैस्ट उस double bond वाले ही carbon को numbering कर नी पड़ेगी अना तो देख वान इसी को टू देना पड़ेगा अना आप चाके भी ऐसे नहीं कर सकते इसको टू दे तो इस नोट रूल 4 5 6 चलो 5 पे क्या लिखा हो तो ब्रोमो 5 पे ब्रोमो देन अफर देट साइकलो साइकलो number of carbon 6 6 hex then बदाव बोन पर लिखा हो है और 5 पर लिखा हो है देन 1,5 डाइए 1,5 डाइए एन एंड आफर देट वन वन कार्बोनील वन कार्बोनील ब्रोमाइड वन कार्बोनील प्रोमाइड बताओ क्या इसी की वाज़े से इस इको टाउं नहीं क्यों कि ए य वाई ओ यू से अगर को इस्टार्ट होता तो डेफिनिटल मैं उसको हटा देता है से रहो इसमें बोलू इसमें दो है यह देखो एक तो यह कवाला कार्बन और एक ही वाला कार्बन ऊठाब को खयास रखना है ना तो किद्धर से श्ठाट करें 1-2-3-4 1-2-3-4 स्थी ए के 10 पर यहственно क्या यह ओं अनो प्राइटी वाइज सिक्मेंस वाइज फेस्टों फोल किसे देखोगे फंक्सनल ग्रूप देन अफ्टर दैट अज एट सब्स्टिट्वेंट तो बोलें वान तो त्री वान तो वान तो त्री फोर तू एथाइल टू एथाइल कंपाउंड नीचर इस बार है नहीं डैन रूट वर्ड में कतने कार बन फोर कारबर तो ब्यूट्टड डैन बॉन डबल बॉन तो टू पर क्या लिखा होएब दैन वण कोमा 1,4 डाइवल क्लोराइड डाइवल क्लोराइड इस एक टाना चीए कि मुझे अटाना चीए है ना जीसे इमालों ये डाइए ना कई बार मैं इसको हैक्स लिग दिया इसको आप अगर हैक्सा भी कर देते तो तो भी ठीक है ना भी करते तो भी कोई प्रॉल्म नहीं है बैटर अगर कर दोगे तो आच्छा रहेगा हना चलो एससे समझ माल जाएगा ओकी अब बताओ कोन सब फंक्शनल ग्रूप रहे गया हना एक फंक्शनल ग्रूप और सुनलो जो हलां कि विसे फंक्शनल ग्रूप आपन मानते है लेकिन वो किसी ना किसी डेरिवेटी वैच लिक अं में आपड़े कि नेमींग ओफ आप नेमंट आव एकी अचट है अधिक ट्रउड पियो हिन Means अवरज यह भा क्या है ड्राई है अब यह होता कैसा है एन हाइड्रस कैसे बनाना होता है डेफिनेट सी बात है बच्छो एच्टू के मॉलिक्ल निकल जाएंगे तो आफ्टर जो भी बचेगा डैट मीन्स वह उसका एन हाइड्रस है इस एट क्लियर और नौट समझवारी मेरे बात जीसे अना कोई मालो लैट सपोज कोई मॉलिक्ल है मुझे इसका एन हाइड्रस तयार करना है तो फोर तो एच टू जैसा कुछ होना तो चीह वह एच वगिर अचाइए तो ऐसा कुछ भी उसमें होना चीह ना अगर मालो इस मॉलिक्विल में दो ओएच है अपने पास तो अपने इंडायेटली क्या करेंगे ऐसे उसे जब हीट करोगे आप। तो ऐचटी जाए हैंगे और यहां पे अपंनों क्या मिलेगा अपना को मिलेगा किसका होगा ऑफ करूं कि कैसे कभी मुझे चीह है रिमूव करने के लिए दो हाइड्रोजन एक ऑक्सिजन एच्टू का मॉलेक्ल अगर स्मॉल मॉलेक्ल आप रिमूव करना चाते हो तो फिर उस केस में क्या करें तो ऐसा करेंगे अपर दो मॉलेक्ल ऐसे पास-पास में लेकर आगे उन दोनों में कॉमनली एक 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 टूब मॉलेक्ल अटा देंगे तो भी चलेगा नौप्रोब्लम हाना जैसे देखो ना माल लोग अच्छो मैंने आपको बोला कि एक मेरे पास एक टूएसओफ और यह एक टूब एक टूब करना आपको एक एक टूब करना तो क्या आपको इसमें दो हाइड्रोजन एक ऑक्षिजन जैसा रिमूव करने के लिए आप प्रिपेर हो हाँ बोलेंगे इसमें है ना देखो दो हाइड्रोजन है सरी एक ऑक्षिजन है रिमूव हो सकते हैं ओके तो माल लोग रिमूव कर दिया तो आप्टर डैट क्या बचेगा तो एस ओ त्री क्या है ही वाप इसके नाम से दन्नोंगे इसको एसो त्री इज एन हाइड्राइड किसका एन हैड्राइड और एच्ट एसो फोर ना एसो त्री इसवाट एन हाइड्राइड और अस foto एसे बोलना होता है जैसे माल लूटेегда मैंने नाउ-ट्री कहसी ईसका एन-हाइड्राइड तयार करके दिखा तो आपका कांश्य taxpayer मोलिक्ल अटाना है न तो आपने क्या नुटिश एप लिए इस में क्या करो ऐसा सोचों के 2H3 एक कोमन हम क्यों अटा दिया होगा तो ठीक है तो दो मुलेकुल में एक डूर्ण लटाना आपको लेखे ना बचेगा यहां पर दो नाइट्रोजन कितने हो गए बच्छों दो पोटल मिलाके ना टू थ्रीजा सिक्स एक अटा दिया तो फाइफ रहे गए न तो फाइफ एंटु ओफाइफ इस नौन एज एन हाइड्राइड ऑफ एचनो थी एचनो तरी गाओ क्या कहलाएगा एन हाइड्राइड कहलाएगा जैसे मालों मैंने बोला कि यह कार्बोग जिल क्रों पास-पास तो सब्सक्राइब क्यों था इसको जा डिया आफ्र यह क्या चला गया तो नोबिल बूंडोब प्ली हो और यह बचे एचनोला अ ऑप्ज क्लिए को सानए उन ही इसकाह आड़राइड कहल एक सानए एन हाइड्राइड ऑफ एके प्रसप्लाइड कार्बोग अब अपन को नहीं पता हो भी तो भी चलेगा इसका अन्हाइड को अलग से फॉंक्शनल गूरूप नहीं है इसके नाम तो अलग से नहीं आने वाले क्यों नहीं वाले उनके पैरेंट कोने उनके पैरेंट कार बुक्स लिक है से तो डाफनेटली नेमिं़ नेमिंग कनवेंसिंग भी उनीकी तरीके से योगी क्लीर है इनका बच्वा ऐडेंटिफिकेशन क्या होना चाहिए और कैसे करोगे देखो सी डबल बूंड ओ ओक्सिजन सी डबल बूंड ओ ऐसा होना जाए उनका नेम क्या होगा नेम क्या है इसका एनाइडरेट किसका एसिड का इसका लग्सफिक्स क्या यूज़ लोगे ओएक एसिड नहीं बोलके जिसका लग्सफिक्स क्या यूज़ करते है थे ओएक एसिड बट अब ये एसिड नहीं है एसिड क्या बन गए एनाइडरेट एसिड अटाओ एनाइडरेट लगाओ बैस सीधा सा फंड़ आ है और अगर मालो कार्बन काउंट नहीं होते हैं तो कार्बो अगजलीक एसिड लिखते थे थे ना वापर यहां पर क्या लिखेंगे कार्बो अगजलीक एनाइडरेट ऐसे करना आपको क्लिर हुई बाती है जैसे देखो बहुत ही सिंपल सा वह तो कुछ नहीं इसमें मालो इसका नेम लिखना है तो आपको सोट कर चेट क्या करना है आप यह पता कर लो ने यह एनाइडरिय्ट जोयाना यह किस इसीड से मिल के बनाओगा कौंसा जिसी इसीड थी जिनको गरम करने पिर मिलाओगा तूनों एसीड का नाम लिख लो वो जो एसीड के नेम क कारता ना उसके लास्ट में तो एसीड वर्ड huh ना इसकी जगह आप एना ड्रेड लिख दो बसो नेम हो जाएगा जैसे आपने को पता है कि यह एच्टू का मॉलेकल अटाने के बाद में यह बना होगा तो आपने इसे ब्रेक किया मादलो तो आपको पता चला कि हो यह C double Omodge इसके साथ तो क्या जोड़ दिया मैंने व जोड़ दिया मैंने ओस जोड दिया इसके साथ मैंने क्या जोड़ दिया ए टो यह ब ziemlich oh वाला कर लिए और bet how का नियम लिए इफ एसीडिस सेम बोथ एसीड्स आर सेम डैन ओनली राइट वन टाइम क्या ने मैं बच्वों इसका में थे नहीं के सिट था लेकिन आपने तो इनकी नेम लिख दिये एच्ट इंदर अपनों नेम किसका लिखना चीए था इसका तो बोलेंगे क्या चेंज करन लेंगे तो इसका नेम क्या हो जाएगा मीथे नोई के एन हाइड्राइड इसका नेम हो जाएगा क्लिर हुए बात कि चलो बताना मुझे इस बार है ना कि इसके बारी में आपका क्या कहना है बताओ कि चेक करो बॉंड तोड़ दो इधर वाला ब्रेक करो चाहिए इधर वाला जिस तरह फोक्सीजन होना उस तरह फैच अनौदर साइड वेच तो ऐसे ब्रेक हो गया तो देवा आपको एसीड कौन से मिली सी डबल बॉंड ओ वेच प्लस यहां पर भी क्या मिला सी डबल बॉंड सी इस ती इस इट क्लियर और नॉट इफ बोथ एड़ सीड्स आर सेम देन आपको दो बार लिखने जरूत नहीं आप एक बार लिख दो तो इस एसीड का नाम क्या है इत्थे नौइक एसीड बढ़ आप इत्थे नौइक एसीड थोड़ी लिखेना अपनों इसका नाम लिखेना चीए था तो आपन बोले इत्थे नौइक एनाइड़ाइड वाट यू मीन भाई इत्थे नौइक एसीड को जब आपने हीट किया तो आपको यह एन हाइड्राइड मिला पो यह सी डापल बूंड ओड़ ओ भी दापल बूंड ओ सी डापल बूंड ओसीएस तरी माल इसा हता तो तो इसा हता तो नौप प्रूल्ड मॉंड थोड़ो एज और ओएच जोड़ो A C double bond O H PLUS O H C double bond O CS3 लेकिन इस बार आपने क्या नोटिस किया सर इस बार तो अलग अलग है हाँ ना एक कार्बन की कार्बोग जिलीक इसीड है और यहाँ पे तो कार्बन की कार्बोग जिलीक इसीड है तो वाइज इस बार तो मैं ऐसा नहीं बोल सकता का आप एक बार लिख दो या फिर ऐसा भी नहीं बोल सकता दोनों में सी किसी एक को लिख दो मुझे इन दोनों की नेम लिखने पड़ेंगी बट पहले कौन लिखा जाएगा तो अलफाबेट में जो पहले आएगा वो पहले लिखा जाएगा इस वन इस मिथे नौइक इस इथे नौइक एकम फ्रेस्ट फ्रों एंटे एथे नौइक इथे नौइक और इसका नाम क्या हो जाएगा निथे नौइक लाश्ट पहले पता कर लिए कि कौन से दो एसीड से एन एड़ाट बना था इसका आपने क्या मिनिक समझा यह क्या है इथे नौइक और मिथे नौइक एसीड जब एक साथ हीट की गई तो इस टाइप का यह कंपाउंड बना और इसी वज़े से बोलते हैं इथे नौइक मिथे नौइक एन हाइड्राइड कि चलो तो इस बार आप बताना मुझे ना कि इधर एक क्लोरो कर देते हैं इधर एक प्रोमो कर देते हैं कि कैसे करोगे आइडेंटिफाई करो इसमें देखो यह रहा एन हाइड्राइड ब्रेक कर दो तोड़ दो इसे कि कैसे बरेक करोगे ओए और एच आपको एसीड मिलेगी ना दो डबल वूंडो ओए इधर कौन लिखा हुआ है बियार ओएच डबल बूंडो फिर बराबर अब इन दोनों के इंडिविजुल आप नेम लिख लो बस एसीड अटा देना और लास्ट में एड्राइड लिख होती जी बोलो सेलेक्था डा परिंसिपल कार्बंची ओन तो ठी इसका नेम लिखना हो तो क्या लिख होगे तू ब्रोमो तू ब्रोमो नंबर ओफकार बंटरी प्रपसिंगल बोंड और वेंग सीड इसका नेम इसे लिखता इसका नेम कैसे लिख 20 Cathedral 2004 नेम तूबक ररी कॉर बन प्रोब फॉर सिंगल बॉंड एन और यह टाता और वन ओएक एसीड लिखता अब उजी नेम किसका लिखना है उजी नेम तो इसका लिखना था तो एलफा बेट ओडर में बताओ पहले को न आएगा तो बोलेंगे यह लाएगा ब्रोमो की वज़े से बैस एसीड अटाओ और लास्ट में एक बार एन हैड्राइड लिख दू यह इसका नेम बोले जाएगा तो लेंक होगी बोलो टू ग्रोमो कि प्रॉपे नोईड परोपेण रॉपेण से बाद में चूण लोरो प्रॉपेणनोइक कि लाश्ट में क्या वर्ट्यूज में लेतना तना असान हो ग और करते हैं देखो प्रीबर बच्छ टैप के भी एक्जामपल अपनों देखने हो मिलते हैं उनको देख के बच्चे नॉर्मली कन्फूज रहते हैं कि यह कैसा कंपाउंड है जैसे कि माल लो यह उक्षिजन है इदर डबल बॉंडो डबल बॉंडो एदर एसी एल एदर बी आर एक और करते हैं माल लो इस टैप के कंपाउंड आ गए है न तो जनरली बच्छे क्या कंफूज रहते हैं इसमें एक हैसर यह तो साइकलो है सारे तो साइकलो वर्ड शूज लेना स्टार्ट कर देते हैं साइकलो पता है साइकलो तो पता है जब रिंग होती है लेकिन वह किसकी ओने निची यह नीची है तो दिमाग से निखाल दोगी यह साइकलो कंपाउंड से यह बत तो एन हैड्रेट तीनों में देख लो जाए आपको एन हैड्रेट वाला ग्रूप मिलेगा देखो यह देखो यह देखो इसमें बीच में एक ऑक्सिजन जिश्ट पास में दो सीडबल वूंड हो अना तो एनाइड्रेट है इसमें साइकलो जिससा वर्ड चून नहीं आएगा उसका भी एक रीजन है कि आपने इसको ब्रेक किया जिसे इधर एच लिखा इधर वाइच लिखा तो यह तो निया सेम काम मैंने इसके साथ किया जैसे दर वाला बॉझ तोड दिया और इधर वैस्ट कर दिया जिसे इसे इसना भी कि सेमी एदर एच कर दिया और इधर वाइस तिनों कि तिनों यजु कंपाउंड साइसरा लग रहे हो पंचेन वाले आप मैं इनका नेम लिख दूऊ औ there is no substituent compound का कोई nature नहीं for carbon के लिए but single bond के लिए in and 1,4 a di oic acid but आप तो उसका लिख रहे थे origin का तो यहां पर क्या कर दूँगा and hydride and hydride इस इट क्लिएर ओक युजे सिसी कोटा दो सेम केस देखो select the principal carbon chain then how to numbering 1,2,3,4 1,2,3,4 मतलब कार्बोग जलिक एसिट को तो 1,4 ही मिलना है then go for double bond or triple bond 1,2,1,2 then go for substituent 1,2 एक substituent मिला इधर चाहता तो 1,2 एक substituent मिला then finally go for alphabetic order is it clear 1,2 क्यों ब्रोमो पहले आता है क्लोरो से what is the name of this acid 2 ब्रोमो 3 क्लोरो 2 ब्रोमो 3 क्लोरो 4 कार्बन के लिए ब्यूट and double bond कांपे two पे then two in और 1,4 1,4 डाई ओई के नॉट एसिड क्या बूलेंगे एन हाइड्राइड एन हाइड्राइड एन हाइड्राइड एटाओ is it clear और नॉट चलो देखो select the principle carbon chain इसको बन देता तो 1,2,3,4,5 अगले वाले कार्बोग जिली केसिड को 5 मिलता इसको बन देता तो उसको 5 मिलता इसका मनलब यह बात तो और आपित होगी कि लास्ट में क्या आएगा 1,5 डाई होई केसिड आना है तो ट्राइग क्या करें का अन्सेचुरेशन पास आए अन्सेचुरेशन को कम से कम नंबरिंग मिले इस टायत की नंबरिंग की अपन arrangement करते हैं then unsaturation बोलो किस side चे पास आएगा 1, 2 1, 2, 3 तो चोडो numbering की मैंने 1, 2, 3, 4, 5 चलो name लिखो substituent का name सबसे पहले उसके बाद में 3 nitro लिखा आपने 3 nitro उसके बाद बोलो उसके बाद में number of carbon 5 paint लिखा then 2 पे in लिखा then 1, 5 di-oic acid 8 आ दिया अब बोलें सर्थ वो तो आप ने इसका लिख दिया मुझे तो उसका लिखना चीए था तो बोलें कि सोडो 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 यहाँ पे क्या लिख दो and hydride acid and hydride की बाते क्लिर होगी न आप इथर का नेम कैसे लिख होगी यह भी बच्छो एक टाइप के न हैड्राइड ही होते हैं इथर भी जैसे इथर ऐसे बनते हैं कि यह एलकोल नहीं है गया आप एलकोलों को जब हीट करते हो ना आप कार्बोग दली के एसीड को हीट करते हो तो एसीड का एन हैड्राइड मिल जाता है और जब आप एलकोल को हीट करते हैं आपन तो आपको ether generate होता है clear ही बात क्या है यहां पर carbon है बहुत सारे अलग अलग type के carbon है this is known as ether इसका नाम होता है इसी को ether के नाम से जाना जाता है इसलिए ether को मानते तो है अपन functional group definitely बट इसको कोई अलग से treatment नहीं देते हैं अपन गवीज का को सेकेंडरी सफिक्स होता है ऐसा कुछ नहीं होता oxygen की दर दर भी carbon इदर भी carbon इसका अलग आप select करो carbon की chain और इसको आपन एज़े substitute ही ट्रीट कर लेते हैं क्योंकि यह एलकोक्सी जैसा group है वर आपने दिखा था ना OCS3 का नाम होता है इसे लिख डालते डायरेक्टी के अलकोक्सी अलकोक्सी एलकेन अगर वह एलकेन है तो और अगर मालों डबल गूंड हुआ तो अलकोक्सी एलकीन इस टाइब से कैसे इदेटिफाइब करोगे इथर को oxygen के दोनों तरफ carbon होना चीए तो इसका कोई identification बड़ा तो है नीव सिंपल सा दिखना चाहिए आपको क्या oxygen के दोनों तरफ carbon जैसे देखो CS3 और CS3 अब तो मुझे इतना बता दो इधर carbon chain बना हुए इधर oxygen साथ में तो उसको तुमत ले लिए ना चेन में ऐसा तुमत बोल देना सिर्फ पूरी कोई chain मना लो कोज़ वह carbon की chain होनी चाहिए तो बोलें दोनों साइड से एक एक carbon है कोई परगनी पड़ेगा तो एक ले ल से और उस साइड अगर एक carbon है तो एक carbon का रूट वर्ड मेट फॉरी सिंगल बोंड एन तो मिठोक्सी मिथेन तो कोई आया है नहीं सिंपल है तो है ना चलो जैसे इस बार मुझे बताना करकल को मालों ऐसा करता तो यहां पर दो carbon लेता तो बताओ आपका क्या कहना इसके बा chlorine ना दो carbon के लिए चलो इस बार मैं तीन carbon लेता हुँ ना इस बार देखते हैं कौन बता पाएगा इसका कौन बताएगा Mithoxy unplopon Mithoxy proprio अगर मैं 3 carbon मैं इस style में लेता तो अगर मेरी style ही अगर यह वती 3 carbon लेने कि तो आप उसके बारे में क्या करना होता आप ऐसा मत कर दे ना इस बार के अईसे लो लेंगा 2 carbon ऐसे करके आपको ऐसे थोड़ी लेना है आपको maximize o Give a favor हो इस बार इंप बार मिट्ख नूश करने पड़ेगे इस बार में लिखा जाएगा फंट कौनि रिंदाथ इसका नहीं बच weeds और कार्बन ले लेते हैं और इदर यह वन पर मिथायल माल लेते हैं ज्यादा तर बच्छे मैंने दिखा है कि इसको नाम ऐसे लिगदेते हैं कई बार वन मिथायल करके हैना वन थोक्सी ऐसे कुछ भी आना तो वो जन्रलिया आप मत करना आप थोड़ा समझ गई हो इस बात को ऐसा क्यों नहीं करना है ना कि आपको मैक्सिम कार्बन लेने तो यह किसने बोला है कि दो कार्बन ही लो आप आप जदा कार्बन ले लो कोन मना गर रहे है चलो कि एस तरी ओक्सिजन कि सी एल सी एच टू कि बोलो दिखाएं इसमें एक कार्बनी द्रोर बढ़ा देते हैं आपका इसके बारे में क्या है वही कहना हा ना एक और देदूंगे एक्जाम पर इसका देखते हैं कौन करेगा चलो बोड़ो इस दिस एथर येस का अक्सिजन के दोनों तरफ कार्बन एथर एथर तो बलेंक दोनों सरी एक की तो है एक को प्रिंसिपल कार्बन चेन माल लो और एक को उससाइड लिख दो है इसका जो भी नेम होगा लाश्ट में ओक्सी कर देंगे तो बोले इसको वन मान लू तो इसका नेम क्या लिखा है तो बोले साइक्लो साइक्लो प्रोब अना एलकोक्सी होता है एलकोक्सी ऐसे ही साइक्लो प्रोब तीन कार्बन है और एक ओक्सी तो साइक्लो प्रोपोक्सी वहाँ पे वहाँ पे कंपाउंड का नेचर साइक्लो तीन कार्बन के लिए प्रोब और सिंगल मोंड के लिए एन साइक्लो प्रोपे इसका नेंब कर लो यह अपने चेंट कॉन सी को था इसको बार यह प्रेशिपल क्रवें देन मान तो H और Y में H पर ले आता न, तो मुलेंगे 1, 2, ऐसे गरो, Sir, 1, Chloro2, Cyclopropoxy, Cyclopropane, इसे बोलो 5 वाली मेमरी को मनोचK, या 4 वाली को, 5 वाले को, तो ये अपने आप में क्या हो जाएगा फिर, तो ये हो जाएगा, Sir, Cyclobetoxy, इस टाइब से करना है बताओ कौन सा फंक्शनल ग्रूप हो रहे गया कार्बोग जिलेकेशिट कवर किया एनाइड कवर किया एमाइड कवर किया एस यलाइड कवर किया एमाइड कवर किया ईस न एक बता दूँगा उसके बादने अफली है टाइन अच्वP हम नेरी हो गए साफ़ को बीिच मैं आपको यह सकता हूं लेक्षर के देखो, आप लेक्सर के दोरान उस पूरे वीडियो लेक्सर को देखो, अपने प्रोपर नॉट्स बनाओ, जबी भी वो question of the day आए, उसको देखो, अराम से उसका solution करो, और solution करके आपको send करना है, बोले कहां send करना है sir, वो आपको group में पता कर जाएगा, आपको एक number दे जाए जो भी आप question send करोगे, जो fast three आएंगे ना, उनको बचो price दिया जाएगा, जबी भी school open होगी ना, और यह regular basis पे अपने चलेगा, कि मैं आपको question of the day दोंगा, और उसका announcement होगा, ग्रूप में, इवनिंग में या फिर जबी भी, और वो आपको बता दिया जाएगे, कि आज के तीन हो, कौन है, जो price के दाविदार है, clear है यह बात, हना, तो आपको regular basis पे जो बचा अचा प्रोफोर्म करेगा, जब school open होगी, तो उसको definitely prayer के time, उसको price distribute किया जाएगा, तो आपको जो पहले देगा ना, उसका announcement, वही माना जाएगा, बाकि तो answer दो चाहिए, लेकिन पहले तीन कौन है, बात यह चलेगी, is it clear or not, okay, time for the question of the day, चलो अपन question of the day बनाते है, आज का, question of the day है, आज का, किसका दे में, आपको सब कुछ पढ़ा दिया है, मैं नहीं, मैं आपको देता हूँ, question of the day, एश्टर का दूँ या, या एन हाइडरेट का दू, चलो एन हाइडरेट का देता हूँ, question of the day, राइट दा आईउपी सी नेम आपको आईउपी सी नेम बताने किसका बताना आईउपी सी नेम आपको आईउपी सी नेम बताने इसका question of the day थोड़ अच्छा देना पड़ेगा मुझे नीतों देगो सबी कर देंगे फिर तो ना यहां पर क्या लगाएं भी कि अब कि अब लिम्यूटेड बचे कर पाएंग मनलब कंपिटीशन का मोल वन जाना ची आप में कहां पहले कौन करें बाज में कौन करें फंडा समस्व में आगे न करना कैसे करना कैसे बोलो एन आइड रेड है बॉंड का ब्रेक करो एक्स करो वेज लगाओ इन डिरिकली ओपन हो जाएगा तो उस कार्बॉंग जिलिक एसिड का नाम लिखना है एसिड अटाओ एन एड रेड लगाओ यह पंडावना चीज इस वनीजे कॉंप्लेक्स सब्स्टिट्वेंट यह साइकलो प्रोफाइल टाइप हो गया यह थोक्स की टाइप हो गया यह डबल भूंड है ट्राइक करो फास्ट ओके बच्चो टैंक्यू लॉफ्यू मिलते हैं जल्दी कल बाई